हाय दोस्तों, घरेलू उपकरण सलाहकार प्रस्तुत करता है। मोटर स्टैंपिंग डीकार्बराइजेशन hiperm क्या है? वीडियो तैयार किया मोहन चंद्र पपनै में सभी का स्वागत है। कृपया पूरा वीडियो देखें और लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और शेयर करें। डीकार्बराइजेशन या डीकार्बोनाइजेशन कार्बराइजेशन के विपरीत प्रक्रिया है, अर्थात कार्बन सामग्री में कमी। धातु आमतौर पर स्टील में कार्बन की सामग्री में कमी का वर्णन करते हुए शब्द आमतौर पर धातु विज्ञान में प्रयोग किया जाता है। डीकार्बराइजेशन तब होता है जब धातु को 700 डिग्री सेल्सियस या उससे अधिक के तापमान पर गर्म किया जाता है, जब धातु में कार्बन ऑक्सीजन या हाइड्रोजन युक्त गैसों के साथ प्रतिक्रिया करता है। कार्बन को हटाने से कार्बाइड के कठोर चरण निकल जाते हैं, जिसके परिणामस्वरूप धातु नरम हो जाती है, मुख्य रूप से उन सतहों पर जो डीकार्बराइजिंग गैस के संपर्क में होती हैं। डीकार्बराइजेशन या तो फायदेमंद या हानिकारक हो सकता है, यह उस अनुप्रयोग पर निर्भर करता है जिसके लिए धातु का उपयोग किया जाएगा। डीकार्बराइजेशन तंत्र को तीन अलग अलग घटनाओं के रूप में वर्णित किया जा सकता है। स्टील की सतह पर प्रतिक्रिया, कार्बन परमाणुओं का अंतरालीय प्रसार और कार्बाइड का विघटन। विद्युत स्टील इलेक्ट्रिकल स्टील एक ऐसी सामग्री है जो अपने उत्पादन में डीकार्बराइजेशन का उपयोग करती है। वायुमंडलीय गैसों को धातु के साथ प्रतिक्रिया करने से रोकने के लिए विद्युत स्टील को नाइट्रोजन, हाइड्रोजन और जल वाष्प के वातावरण में बंद कर दिया जाता है, जहां लोहे के ऑक्सीकरण को विशेष रूप से हाइड्रोजन और जल वाष्प के अनुपात से रोका जाता है ताकि एकमात्र प्रतिक्रियाशील पदार्थ हो क्या कार्बन को कार्बन मोनोऑक्साइड में बनाया जा रहा है। स्टेनलेस स्टील स्टेनलेस स्टील में ऐसे एडिटिव्स होते हैं जो अत्यधिक ऑक्सीकरण योग्य होते हैं, जैसे क्रोमियम और मोलिब्डेनम। ऐसे स्टील्स को केवल शुष्क हाइड्रोजन के साथ प्रतिक्रिया करके डीकार्बराइज किया जा सकता है, जिसमें गीले हाइड्रोजन के विपरीत पानी की मात्रा नहीं होती है, जो इस तरह से उत्पन्न होता है जिसमें कुछ पानी शामिल होता है और अन्यथा डीकार्बराइजेशन के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। द्वितीयक प्रभाव के रूप में गर्मी उपचार के दौरान या रोलिंग या फोर्जिंग के बाद उत्पादों, जहां कार्बन सामग्री वांछनीय है, में सतह के गुणों के लिए आकस्मिक डीकार्बराइजेशन हानिकारक हो सकता है जब सामग्री उच्च गर्मी के तहत होती है, जैसा कि चलने वाली बीम भट्टी में किया जाता है, या पुनर्स्थापनात्मक कार्बराइजेशन के माध्यम से किया जाता है, जो उपयोग करता है एनीलिंग के दौरान सामग्री की सतह में कार्बन को स्थानांतरित करने के लिए एक हाइड्रोकार्बन वातावरण। डीकार्बराइज्ड सतह सामग्री को पीसकर भी हटाया जा सकता है। डीकार्बराइजेशन के कुछ लाभकारी अनुप्रयोग सूचीबद्ध हैं। विद्युत इस्पात का उत्पादन, स्टेनलेस स्टील का उत्पादन, सादे कार्बन स्टील की अनाज सीमा अलगाव, नाइट्राइड स्टील्स का सूक्ष्म संरचना विश्लेषण। डीकार्बराइजेशन स्टील्स के फोर्जिंग और हीट ट्रीटमेंट में सतह के क्षरण की घटना है। डीकार्बराइजेशन को एक धातुकर्म प्रक्रिया के रूप में वर्णित किया जा सकता है जिसमें कम महत्वपूर्ण तापमान से ऊपर या रासायनिक क्रिया द्वारा स्टील की सतह कार्बन से समाप्त हो जाती है।
स्टील फोर्जिंग आमतौर पर डीकार्बराइज्ड होते हैं। यह प्रक्रिया किसी प्रक्रिया के दौरान साइड इफ़ेक्ट के रूप में हो सकती है। किसी धातु में निहित कार्बन की मात्रा उसकी कठोरता को प्रभावित करती है। डीकार्बराइजेशन के दौरान कार्बन धातु की सतह से फैल जाता है, जिससे धातु कमज़ोर हो जाती है। यह प्रसार उच्च तापमान पर बढ़ जाता है। डीकार्बराइजेशन का प्रभाव न केवल ताकत को कम करता है, बल्कि धातु की सतह के नीचे कतरनी तनाव को भी बढ़ाता है। चर्पी प्रभाव परीक्षण धातुकर्म प्रक्रियाएँ सादे कार्बन स्टील में फेराइट परत तक कार्बन सामग्री कम हो जाएगी, जिसके बाद फेराइट परत द्वारा डीकार्बराइजेशन को रोक दिया जाता है। अत्यधिक डीकार्बराइजेशन से दोषपूर्ण उत्पाद बनेंगे। जिस अनुप्रयोग के लिए डीकार्बराइज्ड स्टील का उपयोग किया जाता है। डीकार्बराइजेशन तकनीक डीकार्बराइजेशन तब होता है जब धातुओं को उच्च तापमान के अधीन किया जाता है और सतह पर मौजूद कार्बन ऑक्सीजन या हाइड्रोजन के साथ प्रतिक्रिया करता है और फैलता है। कार्बन और वायुमंडलीय गैसों के बीच प्रतिक्रिया आमतौर पर लगभग 700 डिग्री सेल्सियस 1292 डिग्री फ़ारेनहाइट के आसपास शुरू होती है। धातुओं के ताप उपचार के दौरान डीकार्बराइजेशन एक साइड इफ़ेक्ट के रूप में होता है, जो अवांछनीय है। इसलिए इसे निष्क्रिय वातावरण बनाए रखने और प्रतिरोधी हीटिंग तकनीकों पर स्विच करके इसे रोका जाना चाहिए। कृपया स्टैंपिंग के लिए हमारे अपलोडेड वीडियो को देखें। धन्यवाद। अगर हमारे लिए कोई सुझाव देना है तो कृपया हमारे व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क करें। Plus nine one nine three one two eight three nine three four five. हाय दोस्तों, घरेलू उपकरण सलाहकार प्रस्तुत करता है। मोटर स्टैंपिंग डीकार्बराइजेशन हाइपर्म क्या है? वीडियो तैयार किया मोहन चंद्र पपनै में सभी का स्वागत है। कृपया पूरा वीडियो देखें और लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और शेयर करें।